ग्यान विज्यान और रहस्यमई तथ्यों वाले चैनल में आपका स्वागत है वीडियो को अंत तक देखिए क्योंकि इसमें हम आपको मेडिकल साइंस की उस प्रिक्रिया के बारे में बताएंगे जिसके माध्यम से एक ढून को परक्नली में तयार किया जाता है और उसके बाद महिला के गरवाशे में प्रत्यारूपित कर दिया जाता है यह तकनीक निसंतान दंपत्यों के लिए एक बरदान है तो आएए जानते हैं इन विट्रो फाइटिलाइजेशन यानि क्रत्रिम गरवाधान टेस्ट्यू बेवी कैसे होता है इस तकनीक में महिला के अंडासे से अंडों को निकाल कर उसका संपर्क द्रवमाध्यम में सुक्राणूं से कराया जाता है और उसके बाद निशेचित अंडाणू को महिला के गरवासे में स्थान तरित कर दिया जाता है यह पिरकिरिया कुल 5 चरणों में होती है पहला चरण इस पिरकिरिया में महिलाओं को पहले 2 हफते तक लगातार सप्रेसिव इंजेक्शन देकर प्राकिर्तिक रूप से होने वाले मासिक चक्र को दबा दिया जाता है दूसरा चरण इस चरण में प्रजनन हार्मोन फॉलिकल सिमुलेटिंग हार्मोन को बढ़ावा देने वाली दबाएं दी जाती है इससे सामाने से ज़्यादा अंडाणू बनने लगते हैं इस दोरान अल्टरा साउंड की पूरी पिरकिरिया को निगरानी में रखा जाता है तीसरा चरण बेहत छोटे ओपरेशन द्वारा ओवरिस के एक्स को एकटा किया जाता है यह पिरकिरिया साबधानी पूर्वक कई बार दोराई जाती है जिससे की अंडों की संख्या को बढ़ाया जा सके चौथा चरण एकटा किये गए अंडानूं को प्रमुक शुक्रानूं के साथ प्राकृतिक तरीके से निंत्रित चेंबर में एक साथ रख दिया जाता है कुछ घंटों के बाद सुक्रानू अंडे में इंजेक्ट होने लगते हैं इस प्रकिरिया को एंडो साइटो प्लाजमिक स्पर्म इंजेक्शन कहते हैं इस प्रकार फटिलाइज एक्स ब्रूड बन जाते हैं पाचवा चरण चुने हुए एक या दो ब्रूड को कैथेटर द्वारा गर्म में प्रत्यारूपित किया जाता है निश्चित रूप से आईवी एफ द्वारा टेस्ट्यू बेवी पद्दिती उन तमाम लोगों के लिए एक मिल का पत्थर सावित हुई है जो संतान होने की सारी आस खो चुके हैं तो दोस्तो कैसी लगी यह है जानकारी नीचे कमिट्मेंट बॉक्स में जरूर लखें और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा कर इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यह बिल्कुल फिरी है